नमस्कार, din bhar ki badi खबरों में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अस्मिता दुबे। इस बुलेटिन में आज बात होगी केंद्र के कानून पर अन्नदाताओं के गुस्से की। बताएंगे कि हैदराबाद के नगर निकाय चुनाव में बीजेपी की क्या है तैयारियां, जानेंगे शिवराज की परेशानियों का क्या है कारण और आखिर में बात पीएम मोदी के मन की बात की। लेकिन तमाम बड़ी खबरों से पहले एक नज़र सुर्खियों पर। पश्चिम बंगाल के बीजेपी सांसद सौमित्र खान का बड़ा दावा, बहुमत का समर्थन खो चुकी है ममता बनर्जी। राज्यपाल ममता बनर्जी को बहुमत साबित करने का दे सकते हैं निर्देश, चुनाव से पहले ही गिर जाएगी ममता सरकार। केंद्रीय रेल मंत्री पीयूष गोयल का ऐलान, रेलवे स्टेशनों को प्लास्टिक मुक्त करने पर सरकार का जोर। देश के रेलवे स्टेशनों पर जल्द ही मिट्टी के कुल्हड़ों में मिलेगी चाय, अभी 400 स्टेशनों पर है ये सुविधा। तमिलनाडु की राजनीति में मची हलचल, रजनीकांत कल ले सकते हैं बड़ा फैसला, विधानसभा चुनावों को लेकर बुलाई पार्टी की बैठक। सभी दलों की नजर रजनीकांत के फैसले पर, रजनीकांत को अपनी पार्टी में शामिल करना चाहती है बीजेपी। पार्टी की नीतियों के खिलाफ काम करना गोपालपुर के बीजेडी विधायक प्रदीप पाणिग्राही को पड़ा भारी। ओडिशा के सीएम और बीजेडी के अध्यक्ष नवीन पटनायक ने पाणिग्राही को किया पार्टी से बाहर। डीएचएफएल के अधिग्रहण मामले में पीछे हटने को तैयार नहीं अडानी समूह, अब डीएचएफएल के अधिग्रहण के लिए दिया तैंतीस हजार करोड़ रुपए का प्रस्ताव। केंद्र के कृषि कानूनों के खिलाफ अन्नदाताओं का गुस्सा बढ़ता जा रहा है। सरकार ने उन्हें पहले तो दिल्ली आने की इजाजत नहीं दी, लेकिन जब वे दिल्ली आ गए तो उन्हें बुराड़ी में प्रदर्शन की जगह देने की बात कही। अमित शाह ने बातचीत का प्रस्ताव दिया, लेकिन प्रदर्शनकारियों ने आज सभी प्रस्तावों को ठुकरा दिया। अन्नदाताओं ने सरकार के प्रस्ताव पर क्या कहा, देखिए हमारी रिपोर्ट। दिल्ली की सिंघू बॉर्डर इस समय किसानों की राजनीति का केंद्र बन गई है। देश भर में किसान सिंघू बॉर्डर की ओर कूच कर रहा है। एक लाख से ज्यादा किसान यहां एकत्रित हो चुके हैं, जिस कारण से ये रास्ता बंद कर दिया गया है। रास्ते तो फिलहाल हर ओर से बंद ही दिख रहे हैं। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने किसानों को बातचीत का प्रस्ताव दिया, लेकिन किसानों ने अमित शाह के प्रस्ताव को ठुकरा दिया। किसानों का कहना है कि बातचीत करने के लिए वो कहीं नहीं जाएंगे, सरकार को ही उनके पास आना होगा। सरकार की ओर से किसानों को प्रदर्शन के लिए बुराड़ी में जगह देने की घोषणा भी की गई थी, लेकिन किसानों ने सरकार की इस पेशकश को भी ठुकरा दिया। किसानों ने तय किया है कि वो फिलहाल कहीं नहीं जा रहे हैं, वो अभी सिंघू बॉर्डर पर ही प्रदर्शन करेंगे। सिंघू बॉर्डर पर आज दिन भर किसानों की मीटिंग चलती रही। आज शाम को किसान यूनियन ने कहा कि हम बिना शर्त सरकार से बातचीत चाहते हैं, हमारे पास पर्याप्त राशन है और चार महीने तक हम रोड पर बैठ सकते हैं। हम लंबे दौर की तैयारी करके आए हैं। उत्तराखंड के तजिंदर सिंह बिष्ट की अगुवाई में किसान दिल्ली के जंतर मंतर जाना चाहते थे। किसानों ने साफ कर दिया है कि यदि सरकार ने उनकी मांगे नहीं मानी तो दिल्ली आने वाले सभी हाईवे वो जाम कर देंगे। किसानों ने कहा कि हमने एक कमेटी बनाई है, यही सभी चीजों पर नजर रखेगी। किसी भी राजनीतिक दल को स्टेज पर बोलने की इजाजत नहीं दी जाएगी।
दिल्ली में एक लड़ाई कृषि कानून पर चल रही है, दूसरी ओर हैदराबाद में कुर्सी की लड़ाई चल रही है। हैदराबाद नगर निगम चुनाव पर सभी की निगाहें टिकी है। प्रचार अभियान समाप्त हो चुके हैं, अब मतदान की तैयारी है। एक दिसंबर को 150 सदस्यीय इस निगम के लिए वोट डाले जाएँगे। तो अंतिम दिन के प्रचार में क्या था खास, इस रिपोर्ट में देखिए। हैदराबाद इस समय राजनीति का केंद्र बना हुआ है। वैसे चुनाव तो यहाँ हो रहा है नगर निगम का, लेकिन पार्टियों के प्रचार अभियान को देखें तो ये कोई विधानसभा चुनाव का एहसास करा देता है। खास तौर पर बीजेपी ने तो अपने राष्ट्रीय अध्यक्ष और केंद्रीय गृह मंत्री को लेकर अपना हर नेता यहाँ प्रचार में लगा रखा है। दरअसल बीजेपी 2023 के तेलंगाना विधानसभा चुनाव से पहले ग्रेटर हैदराबाद नगर निगम चुनाव को लिटमस टेस्ट मान रही है। चुनाव प्रचार का आज आखिरी दिन था और केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह बीजेपी के प्रचार में यहाँ पहुँचे हुए थे। उन्होंने पहले रोड शो किया और फिर विपक्ष को निशाने पर लिया। अमित शाह ने कहा, यहाँ जिस तरह कॉरपोरेशन टीआरएस और एआईएमआईएम के नेतृत्व में चला है, वो हैदराबाद को विश्व का IT hub बनाने में सबसे बड़ा रोड़ा है। शाह ने कहा कि हम हैदराबाद को नवाब निजाम संस्कृति से मुक्त कराने आए हैं और यहाँ मिनी इंडिया बनाने जा रहे हैं। हम हैदराबाद को एक आधुनिक शहर बनाना चाहते हैं जो निजाम की संस्कृति से मुक्त हो। बीजेपी तो हैदराबाद का नाम भी बदलने का दावा कर रही है, लेकिन बीजेपी के लिए राह आसान नहीं है। 2015 में बीजेपी को यहां 150 सीटों में से सिर्फ चार पर जीत मिली थी। बीजेपी के प्रचार पर तंज कसते हुए एआईएमआईएम ने कहा कि जिस तरह का प्रचार यहां केंद्र की सत्ताधारी बीजेपी ने किया है, उससे लगता है कि ये चुनाव पीएम के लिए हो रहा है। हैदराबाद के लोग पीएम का चुनाव कर रहे हैं, ये चुनाव मोदी की जगह कौन होगा इसके लिए हो रहा है। बीजेपी के अध्यक्ष से लेकर हर नेता यहाँ मौजूद है, बस एक डोनाल्ड ट्रंप की कमी रह गई है, उन्हें भी बुला लिया जाए तो भी बीजेपी का कुछ नहीं हो पाएगा। वैसे भी मोदी ने कहा था कि अब की बार ट्रंप सरकार, लेकिन ट्रंप का क्या हुआ ये सभी जानते हैं। वो खुद चुनाव हार गए और अब हैदराबाद में भी बीजेपी की हार होगी। हैदराबाद में राजनीतिक दलों के बीच चुनाव में जमकर तल्खी देखी जा रही है। वैसे बिहार में भी चुनाव के दौरान इसी तरह की तल्खी देखी गई थी। बिहार में नई सरकार बन गई, लेकिन सत्ता पक्ष और विपक्ष के बीच तल्खी अभी भी कम नहीं हुई है। और अब तेजस्वी ने नीतीश कुमार को लेकर तल्ख बयान दिया है। तो क्या कहा है तेजस्वी ने, देखिए इस रिपोर्ट में।
नीतीश कुमार ने जब से सीएम पद की शपथ ली है, तभी से बिहार में शांति व्यवस्था बनाए रखना उनके लिए मुश्किल होता जा रहा है। नीतीश कुमार बिहार के सीएम हैं, साथ ही उनके पास ही गृह मंत्रालय भी है। इसीलिए प्रदेश के बिगड़ते हालात को लेकर उनसे सवाल पूछे जा रहे हैं। गोपालगंज में एक व्यापारी परिवार के दो सदस्यों की जान लेने की घटना सामने आने के बाद से विपक्ष नीतीश सरकार को घेरने में जुट गया है। तेजस्वी यादव ने तो नीतीश कुमार को महाजंगल राज के महाराजा तक करार दे दिया है। उन्होंने प्रदेश की स्थिति को लेकर चिंता जताई है। बिहार के नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने ट्वीट कर लिखा कि बिहार में विधि व्यवस्था चरमरा गई है। राज्य के अंदर अब असामाजिक तत्वों की बहार है। असामाजिक तत्व बिना किसी डर के अपने कारनामे को अंजाम दे रहे हैं।
सूबे में व्यवसायी परेशान हैं, महाजंगल राज का हाहाकार है, चारों ओर सिर्फ डर का माहौल बन गया है। तेजस्वी ने बिहार में डबल इंजन वाली एनडीए सरकार को लेकर भी तंज कसते हुए कहा, बिहार में विधि व्यवस्था समाप्त हो चुकी है, डबल इंजन ट्रेन में बैठे मुख्यमंत्री सुस्त, लाचार, बेबस और असहाय हैं, महाजंगल राज के महाराजा मौन क्यों हैं? तो तेजस्वी यादव ने साफ कर दिया है कि बिहार में उनकी पार्टी की सरकार भले न बन पाई हो, लेकिन जनता के मुद्दों को वो लगातार उठाते रहेंगे।
एक तरफ तेजस्वी नीतीश कुमार को लेकर तल्ख टिप्पणी करते जा रहे हैं, तो दूसरी ओर कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने फिर केंद्र सरकार को आड़े हाथों लिया है। लेकिन इस बार बेरोजगारी और अर्थव्यवस्था की जगह मुद्दा जरा हटके है। रिपोर्ट देखिए।
नए कृषि कानूनों को लेकर पहले ही केंद्र सरकार अन्नदाताओं के घेरे में है। इसके साथ ही बेरोजगारी, गिरती अर्थव्यवस्था और महामारी के बढ़ते संक्रमण को लेकर भी कांग्रेस नेता राहुल गांधी लगातार सरकार को घेरते रहे हैं। लेकिन इस बार राहुल गांधी ने एक अलग मुद्दे पर सरकार को घेरा है। राहुल गांधी ने अनुसूचित जाति के छात्रों के लिए 60 लाख रुपए की छात्रवृत्ति अटक जाने के मुद्दे को उठाते हुए सरकार को आड़े हाथों लिया है। एक मीडिया रिपोर्ट का हवाला देते हुए राहुल गांधी ने ट्वीट किया कि भारत को लेकर बीजेपी और संघ की सोच के अनुसार एससी और एसटी की शिक्षा तक पहुँच नहीं होनी चाहिए। एससी एसटी छात्रों की छात्रवृत्ति रोकना लक्ष्य को हासिल करने के लिए गलत तरीकों को भी सही साबित करने का उनका तरीका है। आपको बता दें कि राहुल गांधी ने जो मीडिया रिपोर्ट ट्वीट में साझा की, उसमें कहा गया है कि कक्षा ग्यारहवीं और बारहवीं के अनुसूचित जाति के 60 लाख से अधिक छात्रों की मदद करने वाली केंद्र सरकार की एक अहम योजना राज्यों को केंद्र से मिलने वाली वित्तीय मदद 2017 के एक फॉर्मूले के तहत बंद हो गई है, जिसके बाद 14 से अधिक राज्यों ने इस योजना को लगभग बंद कर दिया है। अब देखना है कि राहुल गांधी के बयान के बाद केंद्र सरकार क्या कदम उठाती है।
कांग्रेस के सवालों से जहाँ केंद्र की मोदी सरकार परेशान है, तो वहीं मध्य प्रदेश में कांग्रेस छोड़ बीजेपी में शामिल हुए ज्योतिरादित्य सिंधिया भी सीएम शिवराज सिंह चौहान के लिए परेशानी का सबब बन बैठे हैं। ज्योतिरादित्य सिंधिया अपने हारे हुए तीन समर्थकों को लेकर सरकार पर लगातार दबाव बना रहे हैं और सिंधिया का दबाव रंग लाता भी दिख रहा है। तो सिंधिया के दबाव में क्या फैसला लेने वाले हैं शिवराज सिंह चौहान, देखिए हमारी इस रिपोर्ट में। मध्य प्रदेश में अभी हाल ही में 28 विधानसभा सीटों पर उपचुनाव हुए थे, जिसमें बीजेपी को 19 और कांग्रेस को 9 सीटों पर जीत मिली। 19 सीटें मिलने के बाद विधानसभा में बीजेपी बहुमत में आ गई। शिवराज सरकार अब अपने आप को सुरक्षित मान रही है, लेकिन उनकी परेशानी उपचुनावों में तीन मंत्रियों की हार ने बढ़ा दी है। ये तीनों मंत्री सिंधिया समर्थक हैं, जो 2018 में कांग्रेस के टिकट पर विधायक चुने गए थे और सिंधिया ने जब कांग्रेस छोड़ बीजेपी का दामन थामा तो इन्होंने भी पाला बदल लिया और विधानसभा की सदस्यता से भी इस्तीफा दे दिया। लेकिन उनके क्षेत्र की जनता को विधायकों का इस्तीफा देना पसंद नहीं आया, इसलिए उपचुनावों में ये मंत्री चुनाव हार गए। अपने करीबी मंत्रियों की हार से सिंधिया परेशान है और वो शिवराज सिंह चौहान पर लगातार दबाव बना रहे हैं कि ये लोग मंत्री भले ही ना रहे, लेकिन मंत्री का दर्जा जरूर बरकरार रहना चाहिए।
जी हाँ, सिंधिया ने शिवराज पर दबाव बना रखा है कि उनके समर्थकों को निगम और मंडलों में चेयरमैन बनाया जाए। शुरुआती आनाकानी के बाद अब शिवराज भी इसके लिए तैयार हो गए हैं। इसके संकेत इमरती देवी की ओर से भी मिलने लगे हैं। इमरती देवी शिवराज सरकार में मंत्री थीं और चुनाव में मिली हार के बाद उन्होंने शिवराज को अपना इस्तीफा सौंप दिया था और अब शिवराज सिंह उन्हें महिला वित्त विकास निगम का अध्यक्ष बनाकर मंत्री का दर्जा बरकरार रखने की तैयारी कर चुके हैं। इनके नाम की घोषणा कभी भी हो सकती है। इसके अलावा सिंधिया समर्थक कुछ और लोगों को भी निगमों में जगह दी जाएगी। बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष बीडी शर्मा को भी अपनी नई टीम बनानी है। उनकी टीम में सिंधिया समर्थक चार से पांच लोग शामिल हो सकते हैं। पंकज चतुर्वेदी को बीजेपी प्रवक्ता और भांडेरा से विधायक रक्षा सिरोनिया को उपाध्यक्ष बनाया जा सकता है। मध्य प्रदेश में जहां सिंधिया शिवराज के लिए परेशानी का सबब बने हुए हैं, तो वहीं पश्चिम बंगाल में अगले साल होने वाले विधानसभा चुनाव से पहले ममता बनर्जी भी परेशानी में दिख रही हैं। टीएमसी के बड़े नेताओं में शामिल शुभेंदु अधिकारी के ममता सरकार से इस्तीफा देने के बाद पार्टी में हलचल मची हुई है। पार्टी का एक गुट शुभेंदु को मनाने के पक्ष में है तो दूसरा शुभेंदु पर कार्रवाई के संकेत दे रहा है। रिपोर्ट देखिए।
पश्चिम बंगाल में विधानसभा चुनावों को लेकर जमकर उठापटक मची हुई है। नेताओं के पार्टी छोड़ने और दूसरे दलों में जाने का सिलसिला शुरू हो गया है। दस साल से राज्य की सत्ता पर काबिज ममता बनर्जी की पार्टी टीएमसी भी इससे परेशान दिख रही है। बीजेपी की नजर टीएमसी के बड़े नेताओं पर है और बीजेपी की ओर से टीएमसी नेताओं को अपनी पार्टी में आने का ऑफर तक दिया जा रहा है, जो दीदी की परेशानी बढ़ा रहा है। टीएमसी में इस समय जिस बड़े नेता ने बगावत का झंडा उठाया है, उनका नाम है शुभेंदु अधिकारी। अधिकारी ममता सरकार में कद्दावर मंत्री थे, लेकिन पिछले कुछ समय से वो नाराज चल रहे थे और अभी हाल ही में उन्होंने ममता सरकार से इस्तीफा दे दिया है। लेकिन टीएमसी और विधानसभा की सदस्यता अभी तक उन्होंने नहीं छोड़ी है। वो पिछले कुछ समय से बिना पार्टी के झंडे के पश्चिम बंगाल में तमाम रैलियां कर रहे थे। तभी से ममता बनर्जी भी उनसे नाराज दिख रही थीं। लोकसभा चुनावों में ममता बनर्जी की ओर से शुभेंदु को बड़ी जिम्मेदारी सौंपी गई थी। उनके हाथ में पश्चिम बंगाल की तेरह लोकसभा सीटों की कमान थी, जिसमें से टीएमसी को सिर्फ चार सीटें मिल पाई थीं, जबकि नौ पर पार्टी को हार मिली थी, जो संकेत था कि शुभेंदु की पकड़ अब जमीन पर कमजोर पड़ गई है। ये तेरह लोकसभा सीटें पश्चिम बंगाल के आठ जिलों में आती हैं और इनमें आने वाली इक्यानवे विधानसभा सीटों में से छियासी विधानसभा सीटों पर शुभेंदु का दबदबा माना जाता है। शुभेंदु के समर्थक उन्हें टीएमसी में ममता बनर्जी के बाद दूसरे नंबर का नेता मानते हैं, जबकि शुभेंदु विरोधियों का कहना है कि टीएमसी में सिर्फ एक ही नेता हैं जिसके नाम पर पूरे पश्चिम बंगाल में टीएमसी को वोट मिलता है और वो हैं ममता बनर्जी। इसीलिए शुभेंदु पार्टी में रहें या न रहें, ज्यादा अंतर नहीं आएगा।
और बुलेटिन के आखिर में बात होगी पीएम मोदी के मन की बात की। देश एक तरफ बढ़ती स्वास्थ्य मुसीबत से जूझ रहा है तो इसी के बीच अन्नदाताओं का अपनी मांग को लेकर आक्रोश अपने चरम पर है। इसी के साथ ही चुनावी हलचल भी तेज है और इन सब के बीच पीएम मोदी ने आज मन की बात की है। तो क्या कुछ कहा है पीएम मोदी ने, इस रिपोर्ट में देखिए।
पीएम मोदी ने आज मन की बात की है। प्रधानमंत्री का ये कार्यक्रम महामारी के संकट और कृषि कानूनों के खिलाफ जारी किसानों के प्रदर्शन के बीच हो रहा है। पीएम ने कृषि कानूनों पर कहा कि इससे किसानों के लिए नए रास्ते खुले हैं। काफी विचार विमर्श के बाद भारतीय संसद ने कृषि कानूनों को ठोस रूप दिया। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि कानून में एक और बहुत बड़ी बात है। इस कानून में ये प्रावधान किया गया है कि क्षेत्र के एसडीएम को एक महीने के भीतर ही किसान की शिकायत का निपटारा करना होगा। कृषि कानूनों के अलावा पीएम ने कहा कि एक खुशखबरी सुना रहा हूं। कनाडा से मां अन्नपूर्णा देवी की मूर्ति वापस लाई गई है। इसके लिए कनाडा सरकार का आभार व्यक्त करता हूं। माता अन्नपूर्णा का काशी से विशेष संबंध है। अब उनकी प्रतिमा का वापस आना हम सभी के लिए सुखद है। इसके साथ ही पीएम ने गुरु नानक देव जी के प्रभाव को बताते हुए कहा कि कल 30 नवंबर को हम श्री गुरु नानक देव जी का पाँच सौ इक्यावनवां प्रकाश पर्व मनाएंगे। पूरी दुनिया में गुरु नानक देव जी का प्रभाव स्पष्ट रूप से दिखाई देता है। वैंकूवर से विलिंगटन तक और सिंगापुर से दक्षिण अफ्रीका तक उनके संदेश हर तरफ सुनाई देते हैं। हालांकि पीएम मोदी ने वैक्सीन को लेकर कुछ भी नहीं कहा, लेकिन आपको बता दें कि बीते शनिवार को पीएम मोदी ने देश की तीन प्रमुख लैब का दौरा किया और वहां वैक्सीन की जानकारी ली। इसी के साथ कृषि कानूनों के विरोध में किसानों के प्रदर्शन का आज चौथा दिन है। किसान सरकार के नए कृषि कानूनों को वापस लेने की मांग कर रहे हैं, तो सरकार भी अपने रुख पर अड़ी हुई है और पीएम मोदी के मन की बात से ये साफ नजर आ रहा है कि सरकार इस कानून को वापस लेने के मूड में नहीं है।
और din bhar ki badi खबरों में मेरे साथ इतना ही। देखते रहिए db live. नमस्कार।